Hello, my dear 9th class students. My name is Neha Sachdeva and I wholeheartedly welcome you to Step Up Academy. और आज हम स्टार्ट करने वाले हैं अपना लेक्चर नंबर 4 ऑफ चैप्टर नंबर 1, जिसका टाइटल है the lost child, जो हमने लिया है आपकी सप्लीमेंट्री रीडर बुक से। इस पूरे चैप्टर को हम वर्ड टू वर्ड बहुत अच्छे से समझ चुके हैं और अब टाइम आ गया है एक फटाफट सी रिवीजन का, जो कंप्लीट चैप्टर को हम समराइज्ड वे में समझेंगे। तो जल्दी से स्टार्ट करेंगे और वर्ड टू वर्ड इस कंप्लीट समरी को समझने की कोशिश करते हैं। So it was a season of spring. मेले का टाइम है, कौन से महीने की बात हो रही है, बारिश के सीजन की बात हो रही है। The people of the village came out of their houses in colourful attire and walk towards the fair. अब, अ, स्प्रिंग सीजन की बात हो रही है, लोग, अ, विलेज से, अ, घरों से बाहर निकल के आ, गाँव में जो घर हैं वहाँ से लोग निकल निकल के बाहर आ रहे हैं और मेले की तरफ जा रहे हैं इन कलरफुल अटायर, और बहुत रंग बिरंगे ब्यूटीफुल से कपड़े पहन के ड्रेस हो के अच्छे तरीके से, and walk towards the fair. A child along with his parents was going to the fair and was very excited and happy. और एक ऐसा ही बच्चा था जो अपने पेरेंट्स के साथ ही was going to the fair और बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेड था, बहुत ही क्यूरियस था, वो देखेगा कि मेले में क्या होता है, क्या चीज़ें होती हैं। And he was also filled with lot of happiness and, uh, excitement. He was attracted to the stalls of toys and sweets. और जो जो भी उसको स्टॉल दिखता है, जो जो भी उसको शॉप दिखती है मेले में, वो सब की तरफ अट्रैक्ट हो जाता है और विश करता है और डीप डिजायर करता है कि काश ये चीज़ मुझे मिल जाए, मुझे ये चीज़ चाहिए। Though his father got angry, but his mother pacified him and diverted his attention towards other things. हाँ, you know, fathers थोड़े से हिटलर होते हैं, थोड़े से हार्श, रूड, स्ट्रिक्ट होते हैं एटलीस्ट, तो वो उसको बहुत एक रेड आई दिखाते हैं, बहुत गुस्से में आंख दिखाते हैं कि नहीं ये चीज़ अच्छी नहीं, ये चीज़ नहीं लेके दूंगा। Though his father got angry, but his mother pacified. और मदर बहुत सॉफ्ट हार्टेड होती है, बहुत जल्दी उनका जो बर्फ़ जैसा दिल होता है ना, बहुत जल्दी पिघल जाता है। तो, अ, मदर उनको पैसिफाई करती है बच्चे को, कोई बात नहीं, नहीं मिला ठीक है मैं तुम्हें और अच्छी चीज़ लेके दूंगी, चलो आगे चलते हैं। और ऐसे पैसिफाई करती है और डाइवर्ट करती है his attention towards other things कि देखो वहाँ पर क्या है, चलो चलो वहाँ चलते हैं, वो दिख रहा है वो लेते हैं अपन, तो ऐसे करके डाइवर्ट करने की कोशिश करती है जैसे हर मदर करती है। The child moved forward but once again lagged behind because his eyes were caught by one thing or the other every now and then. But क्या होता है, जैसे ही child move forward but once again, बच्चा आगे तो जरूर जाता है मम्मी के कहने पे, बट फिर से वो कहीं ना कहीं स्टक हो जाता है। But once again lagged behind, वो कहीं ना कहीं पीछे लेके उसकी नजरें वही है, मम्मा मुझे वही चाहिए, मम्मा आगे ड्रैग करके ले जा रही है, वो आगे जा रही है, बट बच्चे की नजरें पूरी पीछे ही हैं। He lagged behind because his eyes were caught by one thing or the other every now and then. एक चीज से नजर हटती तो दूसरे में अट्रैक्ट हो जाती, एक से हटाता तो दूसरे में अट्रैक्ट हो जाता, बस यही चलता जा रहा था और जिसकी वजह से वो अपने पेरेंट्स से बहुत बार पीछे रह जाता था। Now let's read further.
As they moved forward, the child wanted the various things on the stalls. His mouth watered seeing sweets, जैसे कि गुलाब जामुन, बर्फी, जलेबी और रसगुल्ला. So his mouth watered seeing sweet uh, decorated with gold and silver leaves. अब उसको और ज़्यादा क्रेविंग हो रही थी उन चीज़ों को खाने की, बिकॉज वो इतने ब्यूटीफुल तरीके से डेकोरेटेड और प्रेजेंट करके रखी गई थी काउंटर्स पे, जैसे कि अलग-अलग कलर की मिठाइयाँ और उन पे सिल्वर की, uh, वो परत थी, या आप ऐसा बोल सकते हो कोटिंग थी, गोल्ड की प्लेटिंग थी, या जिसको यहाँ पे सिल्वर या गोल्ड की लीव्स बोला गया है। He wanted his favourite barfi, but knowing that his parents would refuse on the ground that he was greedy, he walked ahead. अब उसको उसकी फेवरेट बर्फी खा ली थी, बिकॉज बर्फी उसकी बहुत ज़्यादा फेवरेट, uh, डिजर्ट थी, बट वो जानता था कि अगर वो अपने पेरेंट्स को बोलेगा तो वो बिल्कुल मना कर देंगे, कहेंगे क्या कि तुम लालची हो क्या, जहाँ भी खाने की चीज़ देखी और तुम्हें वो चाहिए रहती है। So, uh, he would ref-, uh, the parents would refuse on the ground that he was greedy, ये बोल के कि तुम कितने लालची हो। So he walked ahead और ये सोच के वो लड़का आगे चलने लग जाता। Then he saw beautiful garlands of gulmohar but didn't ask for it. फिर थोड़ा सा आगे जाता है वहां से डाइवर्ट होके, तो उसको ब्यूटीफुल से गार्लैंड, ब्यूटीफुल से गुलमोहर की माला दिखने लग जाती है और फिर वहां पे फिर रुक जाता है जाके, बट समझ जाता है कि अगर मैं बोलूंगा तो मेरे पेरेंट्स बोलेंगे दे आर टू चीप, तुम इसका क्या करोगे, अभी मुरझा जाएंगे, पूरे मनी वेस्ट हो जाएगी, फिर क्या करोगे, हमें डस्टबिन में फेंकना पड़ेगा, ये नहीं लेके देंगे, आगे चलो। तो ये खुद सोचता है बट उसके लिए बोलता नहीं है। देन ही सॉ बलून्स और फिर उसको देखते हैं वो गैस वाले बलून्स, और वो फाइन, अब उसको लगता है कि यार मुझे बलून्स वो सारे के सारे मिल जाने चाहिए, वो इतने सिल्कन कलर्स के, वाइब्रेंट कलर्स के, रेनबो कलर्स के जो बलून थे, अब वो उसको बलून्स की तरफ बहुत अट्रैक्ट हो जाता है। बट फिर एट द सेम टाइम जब वो बोलता है कि आई वांट दैट बलून्स, तो उसके दिमाग में थॉट आता है कि अगर मैं पेरेंट्स को बोलूँगा तो वो ये समझेंगे कि क्या तुम, अ, छोटे बच्चे हो क्या जो तुम्हें बलून चाहिए, तुम इतने बड़े हो गए क्या, ग्रोन अप ना, और इतने बड़े बच्चे बलून्स के साथ नहीं खेलते, so will not get this for you. तो ये समझ लेता है और वो जानता है कि नहीं लेके देंगे, तो वो फिर से आगे मूव करने लग जाता है। तो then he saw balloons but he knew very well that his parents would deny due to the fact that he was too old to play with balloons, so he walked away. तो ये फिर से धीरे धीरे आगे चलने लग जाता है। Then he saw a snake charmer, और फिर आगे जाता है और क्या देखते हैं, स्नेक चार्मर को देखता है, जिसका जो फ्लूट से जो म्यूजिक बजा रहे थे और वो जो सर्पेंट शेप में, वो जो स्वान की शेप में वो जो, अ, स-, अ, स्नेक बाहर आ रहा था, वो बहुत अट्रैक्ट कर रहा था, वहीं खड़ा हो जाता है। बट अगेन पेरेंट्स ने पहले ही वार्न कर दिया था, you not suppose to hear such coarse music, इतना हार्श म्यूजिक तुम्हें नहीं सुनना। तो वो ये सोच के वहां से थोड़ा और आगे चला जाता और फाइनली रुक जाता है एक ऐसी जगह पे that is very attractive, that is actually the attention and the attraction of every fair, that is बड़े बड़े गोल गोल झूले, round about swing. Now as he stopped to ask his parents for permission to enjoy the swing, To his astonishment there was no reply. अब जैसे ही वहाँ पे रुकता है और वो सोचता है कि इस बार तो मैं ये चीज़, ये झूला तो झूलूंगा, अब मैं यहाँ से नहीं जाऊँगा। So to his, uh, when as he stop to ask his parents for permission, अब वो बहुत बोल्ड रिक्वेस्ट करता है कि अब मैं अपने पेरेंट्स से परमिशन लूँगा, अब मुझे झूला झूलना ही झूलना है। To enjoy the sing, to his astonishment, और उसके सरप्राइज के लिए क्या होता है, there was no reply because there were no parents around him. Neither his father nor his mother was there. Now the child realized that he was lost. He ran here and there but couldn't find them. He ran hither and thither. वो इधर भागता है, उधर भागता है, आगे जाता है, पीछे भागता है, इधर देखता है, सारी जगह कवर कर लेता है, बट उसको अपने मदर फादर की कहीं भी नामो निशान देखने को नहीं मिलता है। The place was overcrowded, और वो जगह फेयर, लाइक आप समझ सकते हो कितनी भीड़ भड़ाका होगा, एक के ऊपर एक लोग चढ़े हुए हैं, मतलब बिल्कुल not a single, uh, space, इतना सा भी इंच का भी स्पेस नहीं था that where you could stand and step. ठीक है, so he got terrified but suddenly a kind hearted man took him up in his arms and console the bitterly weeping child. और फिर क्या होता है, प्लेस बहुत ज़्यादा ओवरक्राउडेड थी, जब वो सारी जगह देख के थक जाता है तो फाइनली उसको रिकॉल होता है कि there is a shrine, यहाँ पे एक मंदिर है, होली प्लेस जो एक कम्युनिटी के लोग जहाँ पे जाते हैं, तो उसको लगता है हो सकता है कि मेरे पेरेंट्स मुझे यहाँ पे मिले, बट वहाँ पे इतनी ज़्यादा भीड़ थी, बट सम how वो मैनेज करता है लोगों के, अ, फीट्स में से, लेग्स में, छोटे बच्चे होते हैं ना, लाइक पैरों में से बीच बीच में से निकल जाते हैं, तो अगर वो और ज़ोर ज़ोर से चीख रहा था, इतना साउंड कर रहा था, he was weeping, he was, uh, yelling like anything, mother father, और ऐसे चीख चीख के जब सबके पैरों में से स्पेस बना के वो आके निकलता है तो वो देखता है कि वहाँ पर और ज़्यादा भीड़ है मंदिर के एंट्रेंस पे और उसको कहीं भी उसके पेरेंट्स नहीं दिख रहे हैं। तो ऐसे में जब बहुत ज़ोर ज़ोर से चीखते हैं तो वहाँ पे एक स्ट्रेंजर होता है जो उसको नोटिस कर रहा होता है, वो, वो झुकते हैं और इस बच्चे को अपनी गोदी में उठा लेते हैं। He got terrified but suddenly a kind hearted man, ये जो स्ट्रेंजर है उनको यहाँ पे बोला गया कि कोई भले इंसान थे जो उसको उठा लेते हैं, took him up in his arms and console the bitterly weeping child, और उसको कंसोल करने की कोशिश करते हैं जो बहुत बुरी तरीके से जो बच्चा रो रहा था। He asked if he would like to have a joy ride, but the child sobbed. तो अब वो बोलते हैं कि क्या बेटा तुम एक जॉय राइड लेना चाहोगे? जॉय राइड क्या होती है, जैसे कि आपने देखा होगा ना मेले में वो जो हॉर्स, कैमल, काउ, बुलिक, ऐसे रैबिट अलग-अलग शेप के लकड़ी के वो बने रहते हैं और उनको एक, अ, चेन से बांधा जाता है लकड़ियों के झूलों को और वो गोल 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 ऐसे झूलते हैं। तो एग्जैक्टली उनकी बात जॉय राइड बोला गया। बट the child sobbed, लेकिन वो सिसकियाँ भर भर के रो रहा, I want my father, I want my mother, मुझे और कुछ नहीं चाहिए। The man offered him sweets, balloons, garland, but the child kept sobbing, I want my mother, I want my father. उसको और कुछ भी नहीं चाहिए except his father and mother. वो बस रो रहा है और उसको अपने फादर और मदर चाहिए। ये जितनी सारी चीज़ें यहाँ पर उन्होंने बोली हैं, ये पहले उस बच्चे को बहुत ही डेस्परेटली चाहिए थी, स्वीट्स, बलून्स, गार्लैंड, वो सारी चीज़ें, बट अब उसको कुछ भी नहीं चाहिए। अब वो बच्चा बस रो रहा है और रो रो के वो एक ही चीज़ बोल रहा है, I want my father, I want my mother, I want my mother, I want my father. So, uh, यहाँ से हमें समझ में आ रहा है कि बच्चे को कितनी ज़्यादा नीड थी अपने पेरेंट्स की। वो सारे फेयर के अट्रैक्शंस बिल्कुल भी उसको अट्रैक्ट अब नहीं कर पा रहे थे, क्योंकि उसके साथ उसकी लाइफ लाइंस नहीं थी। और इस भीड़ में भी बच्चा बहुत अकेला फील कर रहा था। और अब जो बहुत हैप्पी था अपने पेरेंट्स के साथ, वो एंजॉय कर रहा था, वो डिमांड्स कर रहा था, उसके अलग-अलग डिजायर्स थी। अब वो सारी चीज़ें उसको एक हॉन्टेड जैसी लग रही, जहाँ पे लोग उसको बहुत टेरिफाइड लग रहे हैं, बड़े बड़े हेफ्टी लंबे चौड़े। अब उसको बहुत डर लग रहा है उन लोगों से, बहुत ही पैनिक हो गया बच्चा और पूरा टाइम से रोता ही जा रहा है और रो रो के वो इतना ज़्यादा थक गया। और लास्ट में जब वो मैन हेल्प करते हैं ऑफर, तब भी वो उसकी हेल्प नहीं लेना चाहता है और वो बस उनको भी रो रो के यही बोल रहे हैं, मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, मुझे कोई बलून, स्वीट, टॉय, राइड्स कुछ नहीं चाहिए, मुझे बस मेरे फादर और मेरे मदर चाहिए। So this is the importance of father and mother, that is our beloved parents in our life. We should be very much thankful to the Almighty who has blessed us all with such beautiful parents, right? तो जल्दी से देखते हैं what is the conclusion of this very beautiful and heart touching story. So in the end, when the child loses his parents, he understands what his parents' silent gestures and reprimands were trying to teach him. He realizes now that what he wanted was just his parents. तो अब यहाँ पे हमें समझ में आया, इन द एंड जब चाइल्ड अपने पेरेंट्स को लूज कर देता है तब उसको समझ में आती है कि जो उसके पेरेंट्स जो साइलेंट जेस्चर्स दे रहे थे, नो आगे चलो ऐसे ऐसे करके जो भी समझाते होंगे और जो मना कर रहे थे चीज़ों के लिए, they were trying to teach him, वो उसको समझाना चाहते थे यहाँ पे मत रुको तुम मिस हो जाओगे, चलो चलो, बार बार बोलते थे कम चाइल्ड कम, आगे आओ हमारे साथ साथ चलो, ठीक है। बट अब उसको समझ में आया, now the child realizes that what he wanted most, जो उसको सबसे ज़्यादा चाहिए था। भाई ये सब डिजायर्स तो थे, टॉय, स्वीट्स, बलून्स, राइड्स, ये सब तो थे, बट ये सब इतने ज़रूरी नहीं थे जितने ज़रूरी उसके पेरेंट्स थे यहाँ पे। So this is all about the beautiful conclusion of this very beautiful chapter.
Now this is all about. अब आई होप सारी चीज़ें बहुत ही क्रिस्टल क्लियर हो गई होगी and you are very ready for your exam. ठीक है, so that's it, I shall take your leave now. Thank you very much. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो लेक्चर नंबर 5 में with discussion of the complete NCERT solutions. तो आपको क्या करना है, बस चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब करना है एंड आई होप कि वीडियो तो बहुत अच्छी लगी होगी तो लाइक कर दो और कमेंट में अपना एक्सपीरियंस जरूर बताइए। That's it, thank you very much once again.